जैसा कि आप सब जानते हैं, दिल्ली में एक जल संकट की स्थिती बनाई है, क्योंकि हर्याना सरकार ने दिल्ली के हक का 120 MGD पानी रोक लिया है, उसके बाद दिल्ली सरकार दिल्ली जल बोर्ड लगातार संगर्श करती रही, मेहनत करती रही, लोगों के घरों में पानी पहुचाने का हर संभव प्रयास किया, और हर्याना सरकार पे दबाव बनाने की कोशिश करी, हमने हर्याना सरकार से कई राउंद्स बात करी, यहां तक की सुप्रीम कोट में दिल्ली वालों की हक के लिए, दिल्ली वालों के पानी के अधिकार के लि मुझे बताते हुए बेहत खुशी है 16,000 क्यूसेक पानी दिल्ली की ओर छोड़ दिया है हमारे हक का पानी दिल्ली वालों के अधिकार का पानी दिल्ली वालों के हक का पानी हमारा legitimate water share जो हर्याना ने रोक रखा था वो हर्याना ने दिल्ली सरकार द्वारा सुप्रीम कोट में याचका दायर करने के बाद छोड़ दिया है वो दिल्ली की ओर आ रहा है मैं आपको बता दू 16,000 क्यूसेक पानी हतनी कुंट पे हर्याना सरकार ने छोड़ दिया है और अब वो अगले 3-4 दिन में दिल्ली पहुंच जाएगा उसके बाद दिल्ली के अंदर जो ये जल संकट है ये समाप्त होगा और लोगों की घरों में साफ पीने का पानी पहुंच सकेगा आप सब जानते हैं कि दिल्ली एक लैंड लॉक शहर है दिल्ली सदैव से पडोसी राज्यों पर अपनी वाटर सप्लाई के लिए डिपेंडेंट रहता है उत्तर प्रदेश से गंगा नदी के माध्यम से हमें पानी आता है हर्याना से यमुना नदी के माध्यम से पानी आता है पंजाब से भाकरा नंगल से हमारे पास पानी आता है, दिल्ली के आसपास अपना कोई समुंदर या अपनी कोई बहुत बड़ी वाटर बॉड़ी तो है नहीं, तो अन्य राज्यों पर सदैफ से निर्भर रहने वाली दिल्ली, आज अपने हक की लड़ाई लड़ते लड़त के लिए और हर्याना ने दिल्ली के हक का पानी 16,000 क्यूसक पानी छोड़ दिया है, जो अगले तीन दिन में दिल्ली पहुंच जाएगा, मैं फिर से एक बार जो समस्या, जो परिशानी का सामना दिल्ली वालों को करना पड़ा, उसके लिए खेद व्यक्त करता हूँ, आपक सरकार ने ये पानी दिल्ली के हक का, दिल्ली के अधिकार का पानी छोड़ा है, और अगले तीन दिन में ये 16,000 क्यूसक पानी जो हतनी कुण से चला है, जहां से छोड़ा गया है, वो दिल्ली पहुंचेगा, बहुत-बहुत शुक्रिया, जैहिंद